नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश में हुई tgt tet की परीक्षा जो आर्ट्स का था, और इसमें हम सेक्शन थ्री से लेकर के वन फिफ्टी तक जितने भी आपके दूसरे जो जीके और सोशल स्टडीज़ के क्वेश्चन थे उनको डिस्कस करेंगे। और ये सब के सब हमारे जो निजी प्रयास हैं दोस्तों, अगर इसमें कुछ एक हमसे गलती रह जाए तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अपनी जानकारी के अनुसार जो उत्तर हमें सही मालूम हुए उनका उत्तर हम बताने की आपको कोशिश कर रहे हैं। तो अगर कुछ एक गलती रह जाए तो उसके लिए आप मुझे क्षमा कीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला प्रश्न है, देखिए भारत में नागरिकता का अंत किया जा सकता है, तो इसका जो सही उत्तर होना चाहिए था विकल्प नंबर डी, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि नागरिकता का अंत कभी नहीं किया जा सकता इन स्थितियों में। अगला प्रश्न है यहाँ पर देखिए सिक्सटी टू, जीडीपी में पी का अर्थ होता है, तो देखिए पी का जो अर्थ होता है विकल्प नंबर ए प्रोडक्ट। नेक्स्ट प्रश्न है ब्लैक पैगोडा स्थित है, तो यह आपके विकल्प नंबर बी कोणार्क में। अगला प्रश्न है यहाँ पर भगवान बुद्ध की मृत्यु कहाँ पर हुई थी, तो ये हुई थी कुशीनगर में, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होना चाहिए। भारत में स्वर्ण सिक्के जारी करने वाला प्रथम राजा कौन था, तो ये थे इंडो ग्रीक। अगला प्रश्न है देखिए भारत का बर्डमैन किसे कहा जाता है, तो सलीम अली, विकल्प नंबर बी सही उत्तर होना चाहिए। हमारे पास ये बी सीरीज़ का प्रश्न है दोस्तों, अगर आपके पास आ, किसी भी दूसरी सीरीज़ का पेपर है तो आप उसके साथ मिलान कर लीजिएगा। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर देखिए, इसके बाद सिक्सटी सेवन्थ जो प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा शीत मरुस्थल कौन सा है, तो इसमें आपका ठंडा मरुस्थल पूछा गया है, तो आपका अंटार्कटिका सही उत्तर होना चाहिए। अगला प्रश्न है देखिए जिम कार्बेट नेशनल पार्क, ये जो पार्क है देखिए प्रोजेक्ट बाघ का आरंभ उन्नीस सौ तिहत्तर में किया गया था, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। झीलों का शहर किसे कहा गया है, तो झीलों का शहर कहा जाता है आपका देखिए उदयपुर, विकल्प नंबर बी सही उत्तर होना चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर उस प्रथम व्यक्ति का नाम बताइए जिसने दूरबीन का उपयोग आकाशीय पिंडों का अध्ययन करने के लिए किया, तो यह है गैलीलियो, विकल्प नंबर बी। तारीख हिंद पुस्तक के लेखक कौन है, तो तारीख हिंद लिखी है अल्बेरूनी ने, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होना चाहिए। और पृथ्वीराज रासो किसके द्वारा लिखी गई है, तो यह है चंदबरदाई, और इनकी ये प्रसिद्ध कविता थी। ठीक है, सूरदास ने किस भाषा में कृष्ण की प्रशंसा में कविताएं लिखी थी, तो सूरदास की जो भाषा थी ये ब्रज भाषा थी। नर्मदा नदी का उद्गम स्थल, तो इसका उद्गम स्थल है देखिए अमरकंटक, ये प्रश्न भी कई बार रिपीट होता रहता है। निम्न में से किस राज्य में मिस सिमलीपाल बायो रिजर्व स्थित है, तो यह आपका विकल्प नंबर सी उड़ीसा में। नेक्स्ट प्रश्न है सेवेंटी सिक्स, भारत में मानसून की शुरुआत होती है, तो ये जून की शुरुआत में होती है। निम्न में से कौन सा एक सिंथेटिक कृत्रिम रेशा है, तो नायलॉन, ये आपका कृत्रिम रेशा है। माइक्रोवेव में प्रयोग होने वाले कंटेनर्स किस प्लास्टिक से बने होते हैं, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए एच डी पी ई, जो हाई डेंसिटी पॉलीएथिन, इसका सही उत्तर होगा विकल्प नंबर ए। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए बैरोमीटर द्वारा किसका किसको मापा जाता है, तो वायुमंडलीय तापमान को मापा जाएगा, विकल्प नंबर ए सही उत्तर होगा। ध्वनि तरंगों का संचरण होता है, तो इसमें आपके सभी आ जाएंगे, ठोस, तरल वगैरह वगैरह जो भी हैं गैस।
अगला प्रश्न है देखिए, इंडोक्राइन ग्रंथि में मौजूद रसायन कहलाता है, तो ये आपका हार्मोन, विकल्प नंबर सी सही उत्तर होना चाहिए। नेक्स्ट है, शिमला भारत की ग्रीष्मकालीन राजधानी कब बनी? विकल्प नंबर बी अठारह सौ चौंसठ। उन्नीस सौ अड़तालीस के ओलंपिक में विजेता भारतीय हॉकी टीम के कैप्टन कौन थे? तो ये थे किशन लाल, विकल्प नंबर बी सही उत्तर होगा। आंध्र प्रदेश की नई राजधानी कौन है? तो आंध्र प्रदेश की राजधानी है देखिए अमरावती, विकल्प नंबर बी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, पैंतालीसवां जी सेवन सम्मेलन दो हज़ार उन्नीस का आयोजन किस देश में हुआ? तो फ्रांस सही उत्तर होगा, विकल्प नंबर ए। अगला प्रश्न है, एक स्थलीय भाग जो तीन ओर से समुद्र से घिरा हो प्रायद्वीप कहलाता है, ठीक है, पेनिनसुला। अगला प्रश्न है देखिए, यहाँ पर क्षुद्र ग्रह किन कक्षाओं के बीच पाए जाते हैं? तो ये मंगल और बृहस्पति, 87 का होगा, विकल्प नंबर बी सही उत्तर। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, उत्तरी अमेरिका दक्षिणी अमेरिका से कैसे जुड़ा है? तो ये होगा आपका विकल्प नंबर बी नहर। सह्याद्री को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो ये सह्याद्री आपका पश्चिमी घाट, जिसको वेस्टर्न घाट भी कहते हैं, विकल्प नंबर बी। निम्न में से किस उद्योग में बॉक्साइट कच्चे माल के रूप में प्रयोग होता है? तो यह आपका एल्यूमिनियम, विकल्प नंबर ए। नाइन्टी फर्स्ट, निम्न में से देखिए कौन सा राज्य, कौन सा राज राजा वीणा बजाता था? तो ये थे समुद्रगुप्त, विकल्प नंबर ए सही उत्तर होगा। बयानवा प्रश्न है देखिए, मसूलीपट्टनम का किला किसने बनवाया था? तो डचों के द्वारा, विकल्प नंबर बी सही उत्तर होगा। किसने अंटार्कटिक पार कर पश्चिम की तरफ से भारत पहुंचने का रास्ता चुना? तो ये थे कोलंबस, विकल्प नंबर ए। इस प्रश्न में हो सकता है इसका कुछ और उत्तर हो तो आप मुझे वो भी बता सकते हैं। क्षेत्रफल के आधार पर भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो क्षेत्रफल के आधार पर भारत का जो स्थान है वो सातवां है। और अस्पृश्यता इनमें से किसके अंतर्गत आपराधिक है? तो यह अनुच्छेद सत्रह, विकल्प नंबर सी। प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे जी बी मावलंकर, विकल्प नंबर बी सही उत्तर होना चाहिए था। सत्तानवे जो प्रश्न है देखिए, संवैधानिक उपचार का अधिकार किसके अंतर्गत आता है? तो ये आपका विकल्प नंबर ए मूल अधिकार, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा, फंडामेंटल राइट। भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? तो ये थी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। सरकारिया आयोग किस से संबंधित था? तो ये था केंद्र और राज्य से संबंधित, विकल्प नंबर सी सही उत्तर होगा। हंड्रेड जो प्रश्न है देखिए, राज्यसभा का कार्यकाल कितना होता है? तो यह है छह वर्ष, विकल्प नंबर बी सही उत्तर होगा। और दलाल स्ट्रीट अवस्थित है, तो यह है विकल्प नंबर डी मुंबई में। पंचायती राज प्रणाली कैसी है? तो यह आपकी त्रिस्तरीय प्रणाली, थ्री टायर सिस्टम। नेक्स्ट है, यहाँ पर देखिए वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में कितने बैंकों को राष्ट्रीयकृत किया गया था? तो ये थे चौदह इंदिरा गांधी के द्वारा, विकल्प नंबर सी। राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आठ मार्च को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है एक सौ पांचवां, सबसे पुराना वेद कौन सा है? तो ये है आपका ऋग्वेद, विकल्प नंबर डी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में किस स्थान पर पहली फैक्ट्री स्थापित की थी? तो ये थी सूरत में। विकल्प नंबर सी सही उत्तर होगा। आर्य समाज की स्थापना किसने की? तो आर्य समाज की स्थापना की थी स्वामी दयानंद सरस्वती ने। अमीर खुसरो को सामान्यतः किस वाद्य के यंत्र के लिए श्रेय दिया जाता? तो ये सितार वादक थे। विकल्प नंबर सी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, विश्व में न्यूनतम वर्षा किस मरुस्थल में दर्ज की गई है? तो यह अटाकामा। विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। जमीन से ऊपर ओजोन परत की ऊंचाई लगभग लगभग में पूछा गया अप्रॉक्स 40 से 60 किलोमीटर के आसपास। मेरिनो प्रजाति है, तो मेरिनो है आपकी भेड़ की प्रजाति जो आपके ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है। देशांतर रेखाओं की कुल संख्या कितनी है? तो ये है आपकी 360। विकल्प नंबर सी सही उत्तर होगा। सलाल परियोजना निम्न में से किस नदी पर स्थित है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए विकल्प नंबर ए चिनाब, तो इसका सही उत्तर होगा चिनाब। नेक्स्ट है देखिए, निम्न में से कौन सी खरीफ की फसल नहीं है? तो विकल्प नंबर डी गेहूं। नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर देखिए, गंगा नदी किस से होकर नहीं गुजरती है? तो इसका उत्तर होगा हरियाणा, विकल्प number C. Bhabha atomic research centre कहाँ पर है? तो ये आपका मुंबई के महाराष्ट्र में होगा। विकल्प नंबर एक सौ जो सोलहवां प्रश्न है देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर सी। अगला प्रश्न है, संविधान के अनुसार भारत क्या है? तो भारत है राज्यों का संघ, विकल्प नंबर बी सही उत्तर होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, संविधान में संशोधन का प्रावधान मिलता है। संविधान में संशोधन का जो प्रावधान मिलता है देखिए विकल्प नंबर ए तीन सौ अड़सठ में। अगला प्रश्न है, वेदों की ओर लौटो का आह्वान किसने दिया था? तो ये दिया था स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने। विकल्प नंबर सी जो है इसका सही उत्तर होगा। एक सौ बीसवां प्रश्न है देखिए, साम्राज्यवाद का अर्थ क्या है? विस्तारण सबसे पहला है, लेकिन शोषण और उपनिवेशवाद ये सारी चीज़ें भी इसी के अंतर्गत आ जाएंगी। तो विकल्प नंबर डी इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। तो ये थे पहले के जो क्वेश्चन। अब हम देख लेते हैं इसके अलावा जो आपका जनरल अवेयरनेस वाला है, चौथा सेक्शन हमारा, इसमें 121 से लेकर के 150 तक के जो क्वेश्चन हैं। यहाँ पर देखिए, जैन धर्म में कितने तीर्थंकर थे, तीर्थंकर थे? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर सी 24। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए एक सौ बाईसवां, फिलेटली संबंधित है? तो ये है आपका देखिए एक सौ बाईसवें का जो सही उत्तर होगा टिकटों का संग्रह, विकल्प नंबर सी सही उत्तर होगा। चलिए एक सौ तेईसवां प्रश्न देख लेते हैं, कौन सा देश मैग्सेसे अवार्ड प्रदान करता है? तो मैग्सेसे अवार्ड जो प्रदान करता है ये फिलीपींस, विकल्प नंबर ए सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, मोहिनी अट्टम प्रसिद्ध नृत्य है केरल का, विकल्प नंबर बी सही उत्तर होना चाहिए। अगला प्रश्न है देखिए, भारत में अर्जुन अवार्ड की शुरुआत कब की गई थी? तो अर्जुन अवार्ड की शुरुआत 1961, विकल्प नंबर आपका 125 का होना चाहिए डी। हाल ही में लद्दाख के प्रथम लेफ्टिनेंट गवर्नर किन्हें नियुक्त किया गया है? एक सौ छब्बीसवां जो प्रश्न है देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा आर के माथुर, विकल्प नंबर बी। एक सौ सत्ताईसवां प्रश्न देख लेते हैं, रविंद्रनाथ टैगोर ने किस वर्ष साहित्य में नोबेल पुरस्कार जीता था? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए विकल्प नंबर सी 1913 में।
गीतांजलि के लिए। संस्कृत भाषा इस नाम से भी जानी जाती है, तो संस्कृत की जो भाषा है देखिए यह आपकी देववाणी, विकल्प नंबर डी सही उत्तर होगा। भाखड़ा बांध किस नदी पर बना है? तो देखिए भाखड़ा जो बांध है देखिए ये होगा आपका विकल्प नंबर बी सतलुज नदी पर। अगला प्रश्न है देखिए एक सौ तीसवां, केंद्र सरकार द्वारा दो भूतपूर्व मंत्रालयों जल संसाधन तथा पेयजल एवं स्वच्छता मंत्रालयों को मिलाकर एक नया मंत्रालय बनाया गया है, उसका नाम बताएं। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा आपका विकल्प नंबर सी जल शक्ति मंत्रालय। 2022 की कॉमनवेल्थ खेलों का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर डी बर्मिंघम में, विकल्प नंबर डी सही उत्तर होगा। कौन सा दर्रा वैली ऑफ शेडोज के नाम से प्रसिद्ध है? एक सौ बत्तीसवें प्रश्न का उत्तर होगा विकल्प नंबर सी रोहतांग दर्रा। अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या एक सौ तैंतीस, चीनी यात्री ह्यूनसांग ने चंद्रताल झील को क्या कहकर पुकारा है? तो इन्होंने इसको जो पुकारा है देखिए एक सौ तैंतीसवें का होगा विकल्प नंबर ए लोहित्य सरोवर, विकल्प नंबर ए। कालका शिमला रेलमार्ग यात्रा में निम्नलिखित में से कौन सी सुरंग सबसे लंबी है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा आपका विकल्प नंबर एक सौ चौंतीस का विकल्प नंबर ए बरोग। ठीक है, लेडी ऑफ केलोंग क्या है? तो देखिए एक सौ पैंतीसवें का जो उत्तर होगा ये होगा एक प्रसिद्ध ग्लेशियर। ठीक है, लेडी ऑफ केलोंग। अगला प्रश्न है यहाँ पर देखिए किस देश को हजार झीलों की भूमि कहा जाता है? तो हजार झीलों की जो भूमि कहा जाता है देखिए ये आपका फिनलैंड, 136 का होगा विकल्प नंबर बी सही उत्तर। किस देश के संग भारत सबसे लंबी सीमा या ज़मीनी साझा करता है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा विकल्प नंबर डी बांग्लादेश। अगला प्रश्न देखिए निम्न में से कौन संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का सदाई सदस्य नहीं है? एक सौ अठतीसवें का उत्तर होगा भारत। तो भारत क्या है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए यहाँ पर निम्न में से कौन सा वंश नौसैनिक शक्ति के लिए प्रसिद्ध था? एक सौ उनतालीसवें का होगा विकल्प नंबर बी चोल। पृथ्वी इन दो ग्रहों के मध्य स्थित है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए शुक्र व मंगल, विकल्प नंबर बी एक सौ चालीसवें का सही उत्तर होना चाहिए। भूमध्य रेखा पर एक दिन की अवधि कितनी होती है? तो देखिए भूमध्य रेखा पर जो है आपका बारह घंटे, विकल्प नंबर बी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए गायत्री मंत्र में किस देवता या देवी की उपासना की गई है? तो गायत्री मंत्र में आपकी जो विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होना चाहिए, सूर्य की उपासना। अगला प्रश्न है देखिए किस देश की तीन राजधानियां हैं? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए दक्षिण अफ्रीका। अगला प्रश्न है देखिए कीर्ति स्तंभ स्थापित है, कीर्ति स्तंभ इसका सही उत्तर है आपका विकल्प नंबर बी चित्तौड़गढ़। एक सौ पैंतालीसवां प्रश्न देख लेते हैं, सोडा वाटर में किस गैस का उपयोग किया जाता है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर बी कार्बन डाइऑक्साइड।
इसके अलावा एक सौ छियालीसवां प्रश्न है, देखिए, the child is the father of man, ये प्रसिद्ध पंक्ति लिखी थी। तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर डी, विलियम वर्ड्सवर्थ। एक सौ सैंतालीसवां प्रश्न है, स्वतंत्रता आंदोलन में किस क्रांतिकारी की मृत्यु अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल से हुई थी? तो एक सौ सैंतालीसवें का जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा विकल्प नंबर ए, जतिन दास। अगला प्रश्न है यहाँ पर एक सौ अड़तालीसवां, गुरु अर्जुन देव सिखों के कौन से गुरु हैं? तो गुरु अर्जुन देव थे पांचवें गुरु। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन शरीर के लिए विटामिन डी उत्पन्न करता है? तो इसका जो सही उत्तर होना चाहिए वो होगा विकल्प नंबर बी, त्वचा। नेक्स्ट और आखिरी प्रश्न आज का है, देखिए विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन सी का जो रासायनिक नाम है देखिए ये होगा आपका विकल्प नंबर बी, एस्कॉर्बिक अम्ल। तो ये थे दोस्तों सिक्सटी वन से लेकर के वन फिफ्टी तक के क्वेश्चन। अगर इन प्रश्नों में मुझसे कुछ गलती रह गई हो तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर वो बता सकते हैं, ताकि हर एक विद्यार्थी तक सही से जानकारी पहुंच सके। और बहुत जल्द हम इसका दूसरा पार्ट भी आपके बीच में लेके आएंगे, तो आप बने रहिए Hindi Sahitya Warta चैनल के साथ। फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।